सावित्री को भारतीय संस्कृति में आदर्श नारी और पतिव्रता के लिए ऐतिहासिक चरित्र माना जाता है। पति के प्राणों की रक्षा के लिए वे यमराज के पीछे पड़ गईं और अपने पति को जीवन दान देने के लिए विवश कर दिया। सावित्री और सत्यवान की कथा सबसे पहले महाभारत के वन पर्व में मिलती है, जब एक बार धर्मराज युधिष्ठिर ने मार्कंडेय ऋषि से कहा,
हे ऋषि श्रेष्ठ, मुझे अपने कष्टों की चिंता नहीं है, किंतु द्रौपदी के कष्ट को देखकर अत्यंत दुख होता है। जितना कष्ट ये उठा रही है, क्या और किसी अन्य पतिव्रता नारी ने कभी उठाया है? हे धर्मराज, तुम्हारे इस प्रश्न के उत्तर में मैं तुम्हें पतिव्रता सावित्री की कथा सुनाता हूँ। मद्र देश के राजा अश्वपति की कोई संतान नहीं थी। संतान न होने से राजा अश्वपति चिंतित रहने लगे। तब वो अपनी पत्नी के साथ ऋषि मुनियों के पास इसका उपाय पूछने गए। हे मुनिवर, विवाह के कई वर्षों पश्चात भी हमें संतान का सुख प्राप्त नहीं हुआ है। कोई तो उपाय होगा ऋषिवर। हे राजन, इसके लिए आपको देवी सावित्री यानी कि माँ सरस्वती का ध्यान करना होगा और तप करना होगा। मैं देवी सावित्री का आवाहन करते हुए तप अवश्य करूँगा। मुझे आशीर्वाद दीजिए ऋषिवर कि मैं इस परीक्षा में सफल रहूँ। अवश्य राजन, मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है। और फिर राजा अश्वपति ने कई वर्षों तक माता सावित्री की पूजा की और एक दिन राजा अश्वपति के द्वारा किए गए कठोर तप से प्रसन्न होकर माता सावित्री प्रकट हुई।
हे राजन, मैं तुम्हारे कठोर तप से प्रसन्न हूँ। मैं तुम्हें वरदान देती हूँ कि तुम्हारे घर एक तेजस्वी और सर्व गुणों से संपन्न कन्या का जन्म होगा।
आपके दर्शनों से मैं धन्य हो गया माता, आपकी जय हो। माता सावित्री के दिए आशीर्वाद से राजा अश्वपति के घर एक सुंदर कन्या ने जन्म लिया। माता सावित्री की कृपा से जन्म लेने की वजह से कन्या का नाम सावित्री रखा गया। राजकुमारी सावित्री जन्म से ही तेजस्वी और सभी गुणों में संपन्न थी। सावित्री जब बड़ी हुई तो राजा अश्वपति को सावित्री के विवाह की चिंता होने लगी।
मुझे पता है स्वामी, हमारी पुत्री सावित्री के लिए कोई योग्य वर न मिलने की वजह से आप चिंतित हो, पर कोई ना कोई हल ज़रूर मिल जाएगा। आप निराश मत होइए। हमारी पुत्री बहुत ही होनहार है, समझदार है। उसके लिए कोई उचित वर अवश्य मिल जाएगा।
मैं जानता हूँ महारानी, हमारी सावित्री बहुत ही कुशल है।
प्रणाम पिताश्री, प्रणाम माताश्री। पिताश्री महाराज, आपने मुझे याद किया?
हाँ बेटी सावित्री, अब तुम विवाह योग्य हो गई हो और मैं और महारानी चाहते हैं कि तुम्हारा विवाह कर दिया जाए पुत्री। तुम अत्यंत विदुषी हो, अतः हम चाहते हैं कि तुम अपने पति का चुनाव स्वयं करो और अपने अनुरूप पति की खोज करो।
जैसी आपकी आज्ञा पिताश्री।
पिता की आज्ञा पाकर सावित्री एक वृद्ध तथा अत्यंत बुद्धिमान मंत्री को साथ लेकर पति की खोज हेतु देश विदेश के पर्यटन के लिए निकल पड़ी। जब वो अपना पर्यटन कर वापस अपने घर लौटी तो उस समय सावित्री के पिता देवर्षि नारद के साथ वार्तालाप कर रहे थे।
प्रणाम पिताश्री, प्रणाम देवर्षि नारद।
आयुष्मती भवा पुत्री, जीती रहो पुत्री। देवर्षि नारद को मैंने बताया कि तुम अपने लिए उचित वर के चुनाव के लिए गई हुई हो। क्या कोई सुयोग्य वर तुम्हें मिल पाया पुत्री?
पिताश्री महाराज, आपकी आज्ञा अनुसार मैं पति का चुनाव करने के लिए अनेक देशों का पर्यटन कर वापस लौटी हूँ। शाल्व देश में धुमत सेन नाम से विख्यात एक बड़े ही धर्मात्मा राजा और उनकी पत्नी, जिनकी आँखों की रोशनी चली गई। जब वे अंधे हुए, उस समय उनके पुत्र की बाल्यावस्था थी। धुमत सेन के अंधत्व तथा उनके पुत्र के बाल्यपन का लाभ उठाकर पड़ोसी राजा ने उनका राज्य छीन लिया। तब से वे अपनी पत्नी एवं पुत्र सत्यवान के साथ वन में चले आए और कठोर जीवन यापन करने लगे। उनके पुत्र सत्यवान अब युवा हो गए हैं। वे सर्वथा मेरे योग्य हैं, इसलिए उन्हीं को मैंने पति रूप में चुना है।
पुत्री सावित्री, तुमने पति के रूप में सत्यवान का चुनाव करके बड़ी भूल की है। क्या हुआ देवर्षि नारद? आप सत्यवान का नाम सुनकर शंका में क्यों आ गए? सत्यवान में ऐसे कौन से अवगुण हैं जो आप ऐसा कह रहे हैं? राजन, सत्यवान में कोई कमी नहीं है। सत्यवान तो वास्तव में सत्य का ही रूप है और समस्त गुणों का स्वामी है, किंतु वो अल्पायु है और उसकी आयु केवल एक वर्ष ही शेष रह गई है। उसके बाद वो मृत्यु को प्राप्त हो जाएगा। क्या सत्यवान अल्पायु है? पुत्री सावित्री, मैं तुम्हें फिर इस विवाह के लिए कैसे हाँ कह दूँ? देवर्षि नारद जी के वचनों को सत्य मानकर किसी दूसरे उत्तम गुणों वाले पुरुष को अपने पति के रूप में चुन लो।
हे तात, भारतीय नारी अपने जीवन काल में केवल एक ही बार पति का वरण करती है और मैं सत्यवान को पति रूप में स्वीकार कर चुकी हूँ। अब चाहे जो भी हो, मैं सत्यवान से ही विवाह करूँगी। मैं किसी दूसरे व्यक्ति को अपने पति के रूप में स्वीकार नहीं कर सकती।
राजन, सावित्री की दृढ़ता को देखकर मैं अत्यंत प्रसन्न हूँ। राजन, सावित्री को विवाह की अनुमति दे दीजिए। देवर्षि नारद की सलाह के अनुसार राजा अश्वपति ने सावित्री का विवाह सत्यवान के साथ कर दिया। विवाह के पश्चात सावित्री अपने राजसी वस्त्राभूषणों को त्याग कर अपने पति एवं सास ससुर के साथ वन में रहने लगी। पति तथा सास ससुर की सेवा ही उसका धर्म बन गया।
सावित्री जैसी बहू पाकर सचमुच हम धन्य हो गए।
सचमुच हमारे सत्यवान के लिए सावित्री बहुत ही भाग्यशाली है। किंतु जो जो समय व्यतीत होता जाता था, सावित्री के मन का भय बढ़ता जाता था। एक दिन।
क्या हुआ स्वामी? आप ठीक तो हैं?
तुम तो यूँ ही बिना कारण चिंतित हो गई सावित्री। बस थोड़ा थक ज़्यादा गया था, इसलिए विश्राम के लिए लेट गया।
चिंतित क्यों ना हो स्वामी? वो दिन नज़दीक आने वाला है जब।
अंततः वो दिन भी आ गया, जिस दिन सत्यवान की मृत्यु निश्चित थी।
आज मैं इन्हें एक पल भी अकेला नहीं छोड़ूँगी। सुनिए, आज मैं भी आपके साथ लकड़ी काटने वन चलूँगी।
सावित्री, वन का मार्ग अत्यंत दुर्गम है और वहाँ जाने में तुम्हें बहुत कष्ट होगा।
बस आज के लिए चलने दीजिए स्वामी। पुत्र सत्यवान, यदि सावित्री का तुम्हारे साथ जाने का मन है तो उसे अपने साथ ले जाओ। तुम दोनों अपना ध्यान रखना। और हम जानते हैं कि सावित्री भी बहुत निडर है, अपना ख्याल रख सकती है।
सास ससुर से आज्ञा लेकर सावित्री भी सत्यवान के साथ वन में गई। सत्यवान लकड़ियाँ काटने वृक्ष पर चढ़ा, परंतु
क्या हुआ स्वामी? आप वृक्ष से नीचे क्यों उतर आए?
पता नहीं सावित्री, अचानक से चक्कर आने लगे और लकड़ी काटी ही नहीं जा रही थी। इच्छा हो रही है कुछ देर लेट जाऊँ।
स्वामी, आप मेरी गोद में सिर रखकर लेट जाइए, मैं कुछ देर हवा कर देती हूँ।
ऋषि मार्कंडेय उसके पश्चात क्या हुआ? क्या सत्यवान के प्राण पखेरु उड़ गए? मैं ये सुनने के लिए बहुत व्याकुल हूँ ऋषिवर। हे युधिष्ठिर, उसके पश्चात सावित्री ने भैंसे पर चढ़े हुए काले रंग के सुंदर अंगों वाले, हाथ में फांसी की डोरी लिए हुए, सूर्य के समान तेज वाले एक देव पुरुष को देखा। जैसे ही वो देव पुरुष सत्यवान के प्राण खींचने लगे, सावित्री ने अत्यंत व्याकुल होकर आर्त स्वर में पूछा,
हे देव, आप कौन हैं और मेरे इन हृदय धन को कहाँ ले जा रहे हैं?
हे तपस्विनी, तुम पतिव्रता हो, अतः मैं तुम्हें बताता हूँ कि मैं यम हूँ और आज तुम्हारे पति सत्यवान की आयु क्षीण हो गई है, अतः मैं उसे बाँध कर ले जा रहा हूँ। तुम्हारे सतीत्व के तेज के सामने मेरे दूत नहीं आ सके, इसलिए मैं स्वयं आया हूँ। अब मैं तेरे पति के प्राण ले जा रहा हूँ। अरे तू मेरे पीछे पीछे क्यों आ रही है? हे सावित्री, तू मेरे पीछे मत आ, क्योंकि तेरे पति की आयु पूर्ण हो चुकी है और वो अब तुझे वापस नहीं मिल सकता। अच्छा हो कि तू लौटकर अपने पति के मृत शरीर की अंत्येष्टि की व्यवस्था कर, अब इस स्थान से आगे तू नहीं जा सकती।
हे प्रभु, भारतीय नारी होने के नाते पति का अनुगमन ही तो मेरा धर्म है और मैं इस स्थान से आगे तो क्या आपके पीछे आपके लोक तक भी जा सकती हूँ, क्योंकि मेरे पतिव्रत धर्म के बल से मेरी गति कहीं भी रुकने वाली नहीं है।
सावित्री, मैं तेरे पतिव्रत धर्म से अत्यंत प्रसन्न हूँ, इसलिए तू सत्यवान के जीवन को छोड़कर मुझसे कोई भी तीन वरदान मांग ले।
प्रभु, मेरे सास ससुर नेत्रहीन हैं, आप कृपा करके उनके नेत्रों की ज्योति पुनः प्रदान कर दें।
ऐसा ही होगा, लेकिन अब तू वापस लौट जा।
भगवन, जहां मेरे प्राणनाथ होंगे वहीं मेरा निश्चल आश्रम होगा। इसके सिवा मेरी एक बात और सुनिए। मुझे आज आप जैसे देवता के दर्शन हुए हैं और देव दर्शन तथा संत समागम कभी निष्फल नहीं जाते।
देवी, तूने जो कहा है वो मुझे अत्यंत प्रिय लगा है। अतः तू फिर सत्यवान के जीवन को छोड़कर दूसरा वर मांग ले।
हे देव, मेरे ससुर का खोया राज्य उन्हें वापस मिल जाए।
तथास्तु, अब तू लौट जा।
हे यमदेव, मैं अपने पति को छोड़कर एक क्षण भी जीवित नहीं रह सकूंगी। आप तो संत हृदय हैं और संतों से सब प्रेम करते हैं।
कल्याणी, तेरे वचनों को सुनकर मैं तुझे सत्यवान के जीवन को छोड़कर एक और अंतिम वर देना चाहता हूं, किंतु इस वर के पश्चात तुझे वापस जाना होगा।
प्रभु, यदि आप मुझसे इतने ही प्रसन्न हैं तो मेरे ससुर धुमत सेन के कुल की वृद्धि करने के लिए मुझे सौ पुत्र प्रदान करने की कृपा करें।
ठीक है, ये वर भी मैंने तुझे दिया, अब तू यहां से चली जा।
मेरे पति को आप लिए जा रहे हैं और मुझे सौ पुत्रों का वर दिए जा रहे हैं, ये कैसे संभव है? मैं पति के बिना सुख, स्वर्ग और लक्ष्मी किसी की भी कामना नहीं करती। बिना पति मैं जीना भी नहीं चाहती।
पतिव्रता सावित्री की चतुराई को देखते हुए यमराज ने प्रसन्न होकर सत्यवान के प्राणों को मुक्त कर दिया। सावित्री सत्यवान के प्राण लेकर वट वृक्ष के नीचे चली गई, जिससे सत्यवान जीवित हो उठे। जीवित होकर वो अपने माता पिता के पास गए तो देखा कि वो देख सकते हैं, उनका खोया हुआ राज्य भी वापस मिल गया है। और उसके बाद सावित्री पुत्रों की मां भी बनी। इस प्रकार सावित्री ने अपने पतिव्रता व्रत के प्रभाव से न केवल अपने पति को पुनः जीवित करवाया, बल्कि सास ससुर को नेत्र ज्योति प्रदान करते हुए उनके ससुर को खोया राज्य फिर से दिलवाया। सचमुच धन्य है देवी सावित्री। आज उनकी कथा सुनकर मेरा जीवन कृतार्थ हो गया।